तो यहाँ पर आप सभी का इंतज़ार ख़त्म होता है और oppo f15 में coloros 11 का अपडेट मिल जाता है। तो दोस्तों मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा और दोस्तों मैं आपको बताऊँ तो coloros 11 में जो है काफ़ी अच्छे इम्प्रूवमेंट्स किए गए हैं coloros 7 को अगर कंपेयर करें coloros 11 से। तो दोस्तों मैं आपको वही फीचर्स बताऊंगा जो आपको oppo f15 में देखने को मिलेंगे और बाकी तो आपने दूसरे यूट्यूब चैनल्स पे देख ही लिया होगा कि coloros 11 के क्या-क्या मेन फीचर्स है, जैसे कि ट्रांसलेशन वाला, वो सब तो आपको पता ही है। मैं आपको ये बताऊंगा दोस्तों कि oppo f15 में क्या-क्या इम्प्रूवमेंट्स हुए हैं coloros 11 के बाद में, और कुछ अलग टाइप के फीचर्स बताऊंगा जो आपको पहले पता नहीं होंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को जो है बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा oppo f15 बढ़िया हो चुका है, खुल चुका है। तो दोस्तों सबसे पहले फीचर की अगर मैं बात करूं तो वो फीचर आता है ऐप शेयरिंग फीचर का। दोस्तों पहले आप क्या करते थे कि किसी एक्सटर्नल ऐप से आप कोई किसी दूसरे फ़ोन में ऐप शेयरिंग या फाइल शेयरिंग करते थे, पर अब क्या है दोस्तों, आप डायरेक्ट ही किसी भी ऐप को अगर होल्ड करेंगे और यहाँ पर ही दोस्तों आपको जो है शेयर का ऑप्शन दिख जाएगा। जैसे ही यहाँ पे आप शेयर पे क्लिक करेंगे तो आप नियर बाय शेयर के थ्रू किसी भी ऐप को दूसरे फ़ोन में शेयर कर सकेंगे विदाउट एनी प्रॉब्लम्स। तो दूसरों, दोस्तों दूसरा फीचर जो है, हम कैमरे में जो इम्प्रूवमेंट हुए हैं उसकी बात कर लेते हैं, क्योंकि कैमरा भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहता है मेरे हिसाब से एक फ़ोन के लिए। दोस्तों ये देखिए कैमरा ऐप ओपन कर लिया गया है यहाँ पे। दोस्तों आप देख सकते हैं जहाँ पे आपको पहले फ्रेम वगैरह का ऑप्शन आता था ऊपर चेंज करने के लिए, अब वो ऑप्शन जो है दोस्तों यहाँ आपको मिलेगा। जैसे ही आप नीचे से स्लाइड करेंगे, यहाँ इस नीचे स्लाइड करेंगे तो आपको फ्रेम, टाइमर और जो 48 मेगापिक्सल कैमरे को अनेबल करने का फीचर है वो आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों बाकी सब तो यहाँ पर सेम रखा गया है, ये देख सकते हैं आप, वीडियो में भी कुछ चेंजेस नहीं किए गए। हाँ दोस्तों ये बोल सकता हूँ मैं कि coloros 11 के अपडेट के बाद जो EIS में प्रॉब्लम आ रही थी दोस्तों उसको पूरी तरह से जो है फिक्स कर दिया गया है।
और साथ ही दोस्तों यहाँ पे पोर्ट्रेट मोड को भी इम्प्रूव किया गया है। आप देख सकते हैं दोस्तों नाइट मोड में भी कुछ खास चेंजेस नहीं है। बस आपको मैं बता दूं तो आप देख सकते हैं दोस्तों पोर्ट्रेट मोड में अच्छे खासे चेंजेस किए गए हैं। दोस्तों यहाँ पे आपको मैं ऑन द स्पॉट दिखा देता हूँ क्या चेंजेस किए गए हैं। जैसा मैंने कुछ फ़ोटोज़ में नोटिस किया था तो मुझे इम्प्रूवमेंट लगा था पोर्ट्रेट मोड में। दोस्तों यहाँ पर हम हमारे गणेश भगवान की जो है फ़ोटो लेकर देखते हैं और फिर आपको बताता हूँ मैं कि किस तरह से फ़ोटो आई है और क्या इम्प्रूवमेंट coloros 11 के बाद पोर्ट्रेट मोड में हमें देखने को मिलता है। दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं कि पहले जब आप फ़ोटो पोर्ट्रेट मोड में क्लिक करते थे तो मेन ऑब्जेक्ट के ऊपर ब्लर हो जाता था। दोस्तों अब ये प्रॉब्लम जो है पूरी तरह से सॉल्व कर दी गई है। आप देख सकते हैं दोस्तों बिल्कुल सही पोर्ट्रेट मोड में फ़ोटो निकल कर आई है। और दोस्तों थोड़ा आपको मैं डेमो यहाँ पर भी जो ई आई एस का प्रॉब्लम हो रहा था उसका भी दिखा देता हूँ कि वो सॉल्व हुई है या नहीं। तो दोस्तों थोड़ा शायद यहाँ पर शेकिंग मतलब <laughs> यहाँ पे अपने गणेश जी हैं और यहाँ पे मैं थोड़ा अपने फ़ोन को शेक कर रहा हूँ ताकि आपको आइडिया लगे कि क्या सही में भी इम्प्रूवमेंट किया गया है ई आई एस में। तो चलिए दोस्तों चेकआउट कर लेते हैं हम। दोस्तों थोड़ा देखिए दोस्तों आप देख पा रहे हो होंगे दोस्तों कि ई आई एस काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है। यहाँ पे ज़्यादा हमें शेकिंग देखने को नहीं मिल रही है। दोस्तों यही है कि कैमरा में ये दो फीचर्स इम्प्रूव करे गए हैं। और दोस्तों आगे चले तो मैं आपको बताऊं दोस्तों कि यहाँ पे नोटिफिकेशन बार में काफ़ी चेंजेस किए गए हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों नोटिफिकेशन बार कितना शानदार खूबसूरत कर दिया गया है यहाँ पे coloros 11 के अपडेट के बाद। और दोस्तों नोटिफिकेशन बार में आप आगे भी चेंजेस कर सकते हैं, आप आगे वीडियो में बताऊंगा मैं आपको, उसकी चिंता मत कीजिए। तो चलिए दोस्तों मेरे हिसाब से जो मेन फ़ोन की सेटिंग्स में ही काम होता है तो मैं सेटिंग्स वाला ऐप अपना ओपन कर लेता हूँ। आप देख सकते हैं दोस्तों ये सेटिंग्स वाला ऐप ओपन हो चुका है। और यहाँ पे देखिए दोस्तों सॉफ्टवेयर अपडेट पे मैं क्लिक करता हूँ तो coloros 11.1 लिखा आ रहा है। और दोस्तों यदि आपको ये coloros 11 का अपडेट सॉफ्टवेयर अपडेट वाले फ्रंट पेज पे ही देखने को ना मिले तो आप क्या करिएगा, सेटिंग्स वाले ऑप्शन में जाइए और ट्रायल वर्जन पर क्लिक करिए तो आपको coloros 11 का अपडेट ज़रूर देखने को मिलेगा। आप डाउनलोड कर लीजिएगा।
तो दोस्तों यहाँ पे अपना फ़ोन तो है ही coloros11 पे। तो दोस्तों आगे बढ़ते हुए मैं आपको बताता हूँ कि क्या क्या चेंजेस करे गए हैं। दोस्तों ये जो चार ऊपर के सिम कार्ड वगैरह वाले, ये तो आपको नॉर्मल चीज़ें आप जानते ही होंगे। दोस्तों पर्सनलाइजेशंस में वही है कि नोटिफिकेशन ड्रॉवर को जो है आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं कुछ अलग-अलग आइकन्स के साथ में। और दोस्तों यहाँ पर आप फ़ॉन्ट चेंज कर सकते हैं। हालांकि पहले आपको फ़ॉन्ट चेंज करने का ऑप्शन नहीं मिलता था, पर हाँ अब आप कर सकेंगे। यहाँ पे आप कलर चेंज कर सकते हैं, देख, देख सकते हैं आप दोस्तों अलग-अलग टाइप के बहुत ही अच्छे अच्छे कलर्स आपको यहाँ देखने को मिलेंगे। और दोस्तों वही आइकन स्टाइल तो था ही पहले से। और दोस्तों यहाँ पे बस मुझे जो है एक ऑलवेज ऑन डिस्प्ले वाला फीचर जो है गायब दिख रहा है, तो maybe in future always on display वाला फीचर oppo f15 में दिया जाए, होप करते हैं दोस्तों मिल जाए। बाकी जो पुराना ऑलवेज ऑन डिस्प्ले था वो तो दोस्तों ऑलरेडी है, डिस-, डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस वाले ऑप्शन में आप देख सकते हैं दोस्तों ऑलवेज ऑन डिस्प्ले वाला ऑप्शन ऑलरेडी यहाँ पे दिया गया है। पर वो जैसा आपने दूसरे वीडियोस में देखा होगा उस तरह का यहाँ पे ऑलवेज ऑन फीचर मुझे देखने को नहीं मिला है। दो-, दोस्तों दूसरा अगर आगे बात करें तो यहाँ पर मेरे को मेजर चेंजेस जो है बैटरी वाले ऑप्शन में देखने को मिले हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे हमें सुपर पावर सेविंग मोड करके एक मोड दिखता है, जिसमें काफ़ी हद तक आप अपनी बैटरी, बैटरी जो है सेव कर सकेंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर कुछ दिखा रहा है, battery can last up to 15 hours. दोस्तों 15 आवर्स भी कोई कम नहीं होते हैं और ये काफ़ी बढ़िया मुझे लगा। और दोस्तों हम आगे चलें तो दोस्तों यहाँ पर जो चेंजेस हैं बैटरी वाले ऑप्शन में आपको मैं बता रहा था, तो सुपर पावर सेविंग मोड तो मिला ही है, पर से दोस्तों यहाँ पर जो है मोर बैटरी सेटिंग्स में जब आप जाएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कितने ज़्यादा ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्टिमाइज्ड नाइट चार्जिंग वाली फैसिलिटी भी आपको देखने को मिल रही है दोस्तों। दोस्तों मतलब काफ़ी एक मेजर चेंज हुआ है coloros 11 से coloros 11 में। ColorOS 7 जो है दोस्तों थोड़ा इससे कम था, पर coloros 11 दोस्तों काफ़ी बेटर है मेरे हिसाब से। और दोस्तों यहाँ पर वही फीचर्स है कि डार्क मोड को जो है थोड़ा एनहेंस किया गया है यहाँ पे, और कुछ इसी तरह के चेंजेस हैं। दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि इसका एक डिटेल वीडियो आपको मिले तो दोस्तों आप मुझे कमेंट सेक्शन के थ्रू बताइएगा, मैं आपको हर एक सेटिंग का वीडियो बनाकर दूंगा। तब तक के लिए स्टे ट्यून दोस्तों। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।